आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए moong dal की mathri की recipe. यह मठरियाँ देखने में बहुत अच्छी लगती हैं। इसकी एक एक लेयर अलग अलग हो जाएगी और बहुत ही क्रिस्पी बनता है ये। शाम के स्नैक्स के लिए या सफ़र में ले जाने के लिए बहुत ही बढ़िया recipe है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सो यह moong dal की mathri है। एक बोल में 1/2 कप moong dal ले लेंगे। पहली बार बना रहे हैं तो कम क्वांटिटी में बनाइए। पहली बार में आपको अच्छे से आइडिया हो जाएगा, सो आप नेक्स्ट टाइम ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हैं। अब इस moong dal में पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से दो से तीन बार वॉश कर लेंगे। इसे दो से तीन बार पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि जिसमें डस्ट वगैरह हो वो निकल जाए। अच्छे से वॉश करने के बाद अब इसमें पानी डाल देंगे। अब इसे हम चार घंटे के लिए पानी भिगो कर रख देंगे। कम समय हो तो आप इसे एक से डेढ़ घंटे के लिए गुनगुने पानी भिगो कर रख सकते हैं। चार घंटे बाद दाल अच्छे से फूल गई है। अब इसका एक दाना निकाल कर चेक करेंगे ना तो ये आराम से टूट जाएगा। अब इस दाल का सारा पानी छान लेंगे। सारे पानी को अच्छे से छन्नी से छान के अलग कर लीजिएगा, जिससे जो moong dal का पेस्ट है ना बिल्कुल बढ़िया गाढ़ा पिसेगा। अब इस moong dal को ग्राइंडर जार में डाल देंगे। अब इसका बिल्कुल बढ़िया फाइन पेस्ट पीस लेंगे। कोशिश करिएगा बिना पानी ऐड करिए ही पीसिएगा। अगर फिर भी ज़रूरत लगे तो एक दो चम्मच पानी को ऐड कर लीजिएगा। ये देखिए सारी चीज़ अच्छे से पिस गई हैं। मैंने इसे पीसते समय बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। अब इसे एक बोल में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं ये जो पेस्ट है काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा है। और ध्यान रखिएगा ये जो पेस्ट है बिल्कुल भी दरदरा ना रहे, बिल्कुल बारीक पेस्ट पीसिएगा। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब इसमें जाएगा एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर। पाउडर ना हो तो काली मिर्च को कूट कर डाल दें इसमें। बढ़िया कलर के लिए इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी डाल देंगे। इसके बाद एक चम्मच अजवाइन को इस तरीके से हाथों पर मसल कर इसमें डाल देंगे। जब भी आप कोई फ्राइड चीज़ बनाते हैं उसमें अजवाइन ज़रूर ऐड करें, ये डाइजेशन में मदद करता है। इन सारी चीज़ों को दाल के पेस्ट के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमने बहुत ही सिंपल सी चीज़ें ऐड की हैं। बहुत ज़्यादा मसाला डाल के इसे स्पाइसी नहीं करेंगे। जितना इसे सिंपल रखेंगे ना मठरियाँ उतनी अच्छी बनती हैं। अब इसमें दो छोटे चम्मच तेल डाल देंगे मोइन के लिए, जिससे जो हमारी मठरियाँ बिल्कुल बढ़िया खस्ता क्रिस्पी बने। वापस से इन सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। इस mathri को बनाते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो moong dal का पेस्ट है उसे बिल्कुल महीन पीसना है और moong dal अच्छे से फूली हुई होगी तभी जो पेस्ट है वो बिल्कुल बढ़िया बनेगा। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसका डो लगा लेते हैं। सो मैंने यहाँ पे 1/2 कप मैदा लिया है। सारा मैदा इसमें एक साथ करके नहीं डाल देंगे, थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करते जाएँगे। अब इसे moong dal के पेस्ट के साथ मिक्स करते जाएँगे। अगर आप इसे और हेल्दी तरीके से बनाना चाहते हैं तो आप इसमें गेहूं का आटा ले सकते हैं या फिर आधा गेहूं का आटा आधा मैदा ले सकते हैं। और moong dal तो वैसे ही बहुत हेल्दी होता है। ध्यान रखिएगा मैदा सिर्फ इतना ही ऐड करिएगा जिससे जो हमारा डो है ना वो लग जाए। बहुत ज़्यादा भी सूखा मैदा नहीं ऐड करिएगा, वरना moong dal का टेस्ट कम आएगा और आटे का टेस्ट ज़्यादा आएगा। सो हमारा आटा गूँथ कर रेडी है। यह बहुत ज़्यादा नरम या बहुत ज़्यादा सख्त नहीं है। सो इतना आटा लगाने के लिए लगभग मैंने तीन चौथाई कप मैदे का इस्तेमाल किया है। अब इस आटे को हम ढककर साइड में रख देंगे, तब तक हम आगे तैयारी देख लेते हैं।
एक बोल में दो टेबलस्पून घी ले लेंगे। ध्यान रखिएगा, घी का इस्तेमाल करिएगा, ऑयल का नहीं। अब इसमें एक टेबलस्पून गेहूँ का आटा डाल देंगे और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके एक पेस्ट रेडी कर लेना है। इस पेस्ट की वजह से बिल्कुल अलग अलग खस्ता लेयर्स बनेंगी। तो हमारा पेस्ट बिल्कुल रेडी है। अब आटे को देख लेते हैं। अब जो हमने आटा गूँथा था, उसे हम इस तरीके से चकले पर रखकर थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे और रोल कर लेंगे। अब इसके हम पीसेस कट कर लेंगे। सो मैं यहाँ से तीन पीसेस में कट कर रही हूँ। अगर आप इसे किचन की सरफेस बनाने वाले हैं तो आप छोटी की जगह बड़ी लोई ले सकते हैं और इसे तीन की जगह दो हिस्सों में कट कर सकते हैं। अब इनमें से एक हिस्सा ले लेंगे और बाकी दो को बोल में ढक कर रख देंगे। अब ये जो हिस्सा इसे हम हाथों पर इस तरीके से रोल करते हुए गोल शेप दे देंगे और इसे चपटा करने के बाद चकले पर रख देंगे और इसके ऊपर सूखा आटा रख देंगे। इसे हाथों से हल्का प्रेस करते हुए फैला दीजिएगा ताकि इसे बेलना आसान हो जाए। और अब इसे हम जितना पतला हो सके उतना पतला बेल लेंगे। जैसा आप रोटी बनाते समय बेलते हैं ना, वैसे इसे पतला सा बेल लेना है। इसे अच्छे से बेल लेने के बाद अब इसके ऊपर जो हमने स्लरी बनाई है, जो पेस्ट बनाया है ना, उसे लगा देंगे। इस पेस्ट को हाथों से हर तरफ अच्छे से फैलाकर लगा देंगे। अब इसके ऊपर हम हर तरफ सूखा मैदा छिड़क देंगे और अब हम इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और सेम इसी तरह इसे हम दूसरी साइड से भी फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद इसे हम हल्का प्रेस कर लेंगे। अब इसके ऊपर भी जो हमने स्लरी बनाई है उसे लगा देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा थोड़ा लगाना है ताकि जब इसे फ्राई करते समय जो वापस से इसके ऊपर सूखा आटा छिड़क देंगे। सूखा आटा छिड़कने से ये होगा कि जब हम इसे फ्राई करेंगे ना तो इसकी जो लेयर्स हैं वो बढ़िया से खुल कर आएंगी। अब ये देखिए, इसे हम इस तरीके से वापस से फिर से फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद इसे हम वापस से इस तरीके से प्रेस कर लेंगे। अब इसके ऊपर सूखा आटा रख के इसे हम बेल लेंगे। दोनों साइड पर सूखा आटा लगा देंगे और इसे हम बेल लेंगे। अब इसका शेप चेंज नहीं करेंगे, जैसा है ये स्क्वायर शेप हमें वैसे ही बेलना है। और इसे हम जितना पतला हो सके उतना पतला बेल लेंगे। बेलने के बाद इसके ऊपर फिर से जो हमने स्लरी बनाई थी ना उसे लगा देंगे। वापस से इसके ऊपर सूखा आटा रख देंगे और इसे हम इस तरीके से उठाते हुए दोनों साइड से फोल्ड कर लेंगे। अब बस ये लास्ट टाइम इसके ऊपर हम फिर से जो पेस्ट बनाया था हमने वो लगा देंगे। एक साइड पर ही लगाइएगा, उसके बाद इसे फोल्ड कर लेंगे और अब इसे हम बेल लेंगे। हल्का मोटा रखिएगा, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलिएगा। बेलने के बाद अब इसके हम पीसेस कट कर लेंगे। ये देखिए इसमें कितनी बढ़िया लेयर आई है। जब इसे फ्राई करेंगे ना तो इसकी सारी लेयर अच्छे से खुल जाएंगी। अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। अब जैसे ही हम एक पीस ऑयल में डालेंगे ना, ये देखिए तुरंत पीस ऊपर आ गया है, मतलब ऑयल बिल्कुल बढ़िया गर्म है। अब इसमें एक एक करके सारे पीसेस डाल देंगे और सारे पीसेस डालने के बाद गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। स्टार्टिंग के दो तीन मिनट इन्हें बिल्कुल टच मत करिएगा।
लगभग दो से तीन मिनट बाद इन्हें चला लेंगे और इन्हें पलट पलट कर तब तक पकाएँगे जब तक यह बाहर से अच्छे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और ये देखिए जैसे पकते जा रहे हैं, इनकी लेयर्स खुलती जा रही हैं। इन्हें मीडियम फ्लेम पर पकाइएगा ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाएँ। और इसी के साथ जो हमारी मठरियाँ हैं वो बाहर से गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। इसमें बबल्स बनना बहुत ही कम हो गया, इसका मतलब ये जो मठरियाँ वो अच्छे से पक गई हैं। इन्हें Oil से बाहर निकाल लेंगे। बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी मठरी बनकर रेडी है। इन्हें आप दो महीने के लिए एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। ये देखिए, ये मठरियाँ देखने में कितनी अच्छी लग रही हैं। मैं आपको एक मठरी तोड़ कर दिखाती हूँ। इसकी लेयर्स भी बिल्कुल बढ़िया से अलग अलग खुल गई हैं। ये देखिए कितने आसानी से टूट जा रहे हैं, ये कितने क्रिस्पी बने हैं। बहुत ही टेम्पटिंग बनता है ये। आप बनाकर देखें, हर किसी को बहुत पसंद आएगा। अगर आपको recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।